आईपीएल का मैदान बन गया लोकसभा ambedkarnagar का चुनाव। रिंकू सिंह की तरह ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे हैं रितेश पांडे। पहले ही ओवर में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने से हिल गई सपा। नहीं रोक पा रही है सपा रितेश पांडे का तूफान। शानदार कप्तानी निभा रहे हैं बीजेपी के जिलाध्यक्ष। एक झटके में बिखर गई समाजवादी पार्टी। शुरुआती रुझान में सपा ने तोड़ा दम। क्या अपनी पारी में युवराज सिंह बन जाएंगे लालजी वर्मा? छह बॉलों पर जड़ देंगे छह छक्के। या मोहम्मद शमी की तरह सपा के लिए कहर बनेंगे बीजेपी के रितेश पांडे? इस वक्त बीजेपी और सपा के बीच चुनावी मैदान पर जिस तरह का मुकाबला चल रहा है वो मुकाबला बिल्कुल क्रिकेट के मैदान की तरह हो गया। ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि पहली पारी में गेंदबाजी करते हुए रितेश पांडे ने तूफान खड़ा कर दिया है। 2024 लोकसभा का चुनाव वर्ल्ड कप की तरह हो चुका है। ambedkarnagar में भाजपा और सपा के बीच हो रहे दिलचस्प मुकाबले में भाजपा को लाभ मिलता दिख रहा है, क्योंकि मात्र दो ओवर में ही सपा ने अपने शीर्ष दो विकेट गंवा दिए। इसका असर पूरे मैच के दौरान दिखेगा। वहीं विकेट लेने वाली पार्टी भाजपा की टीम में खुशी की लहर है। भाजपा के कप्तान त्रयंबक तिवारी और सलामी बल्लेबाज रितेश पांडे पूरी तरह से मैदान में टिके हुए हैं। जानते हैं इस क्रिकेट कमेंट्री के पीछे की पूरी कहानी। वैसे तो हर चुनाव रोचक होता है, लेकिन कई बार के चुनावी माहौल दिलचस्पी की पराकाष्ठा को पार कर देते हैं। ऐसा ही चुनावी माहौल इस बार ambedkarnagar लोकसभा क्षेत्र में दिख रहा है, जहां पर एक तरफ सत्ताधारी दल बीजेपी तो दूसरी तरफ करीब पांच साल से ambedkarnagar की सबसे ज्यादा लोकप्रिय पार्टी सपा आमने सामने। आपको बता दें कि 2019 लोकसभा चुनाव में सपा बसपा गठबंधन ने चुनाव जीता और 2022 विधानसभा चुनाव में पांचों विधानसभा सीटों पर सपा ने कब्जा किया। ऐसे में भाजपा इस बार किसी भी प्रकार से कोई गलती नहीं करना चाहती कि उसे फिर से ambedkarnagar लोकसभा की सीट गंवानी पड़े। भाजपा के क्षेत्रीय नेताओं ने बहुत ही सतर्कता से सपा की दीवारों को कमजोर करना शुरू कर दिया है। अभी एक दिन पहले भारी संख्या में ambedkarnagar सपा के वरिष्ठ नेताओं ने भाजपा ज्वाइन कर लिया। इस झटके से सपा खुद को संभाल पाती, उसके तुरंत बाद ही ब्लॉक प्रमुख अकबरपुर प्रतिनिधि आनंद वर्मा ने सैकड़ों बीडीसी और 50 से ज्यादा प्रधानों को भाजपा की सदस्यता दिलवाई। सैकड़ों की संख्या में हुई ये सदस्यता बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशी रितेश पांडे और बीजेपी जिला अध्यक्ष त्रयंबक तिवारी के नेतृत्व में सफल हुई।